एक समय की बात है भगवान गौतमबुद एक गौमे धरम सभा को संबोधित कर रहे थें लोग अपने बिभिन परिसानियों को लेकर उनके पास जातें और उसका हल लेकर वहां से खुसी-खुसी लोडतें उसी गाओं के एक सड़क के किनारे एक गरीब ब्यक्ती बैठा रहता तथा महातमा बुद्ध के उपदेश सिविर में आने जाने वाले लोगों को बड़े ध्यान से देखता उसे बड़ा आश्यरे होता की लोग अंदर तो बड़े दुखी चेहरे लेकर जाते हैं लेकिन जब वापस आते हैं तो बड़े खुस और प्रसंद दिखाए देते हैं उस गरीब को लगा कि क्यों न ओ भी अपनी समस्या को भगवान के समच रखे मन में यह विचार लिये वह भी महातमा बुद्ध के पास पहुँचा लोग पंक्तिबद खड़े होकर अपनी समस्या को बता रहे थे जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महातमा बुद्ध को पड़ाम किया और फिर कहा भगवान इस गाउं में लगभग सभी लोग खुस और सम्रिद दहाएं फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ इस पर उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को कुछ दिया ही नहीं इस पर वह गरीब ब्यक्ति बड़ा आहचरचकित हुआ और बोला भगवान मेरे पास भला दूसरों को देने के लिए किया होगा मेरा तो स्वयम का गुजारा बहुत मुस्किल से हो पाता है लोगों से भीक मांग कर अपना पेट भरता हूँ भगवान बुध कुछ देर सांत रहें फिर बोलें तुम बड़े अज्यानी हो औरों के साथ बाटने के लिए इस्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है मुस्कुडाहट दी है जिससे तुम लोगों में आसा का संचार कर सकते हो मुख दिया है ताकि लोगों से दो मीठे सब्द बोल सकते हो उनकी प्रसंसा कर सकते हो दो हाथ दिये हैं लोगों की मदद कर सकते हो इस्वर ने जिसको एत तीन चीजे दी हैं वो कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता निर्धनता का विचार आदमी के मन में होता है या तो एक भरम है इसे निकाल दो कभी भी मन में निर्धनता का भाव उत्पन न होने दो गरीबी अपने आप दूर हो जाएगी भगवान बुद्ध का संदेश सुनकर उस आदमी का चेहरा चमक उठा और उसने इस उब्देश को अपने जीवन में उतारा जिससे वा फिर कभी दुखी नहीं हुआ दोस्तो वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा और वीडियो को लाइक करके सेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब करके आप मेरा और मनोबल बढ़ा सकते हैं ताकि ऐसी ही वीडियो में लाता रहूं